uttarakhand में एक ही रंग, ajay bhatt, ajay bhatt। uttarakhand में एक ही रंग, ajay bhatt, ajay bhatt। uttarakhand में एक ही रंग, ajay bhatt।
नमस्कार, neta ji ka road show आ गया है नानकमत्ता में और Nainital उधम सिंह नगर लोकसभा सीट है ये, और यहां से भारतीय जनता पार्टी ने एक बार फिर ajay bhatt जी को प्रत्याशी बनाया है और वो इस वक्त News18 की इस गाड़ी पर, नेताजी की रोड शो की गाड़ी पर हैं और हमसे आज बातचीत करेंगे। अपना वक्त हमें उन्होंने दिया है। सर, कैसा लग रहा है आप नेताजी के रोड शो पर हैं इस वक्त?
जिस तरह से जनता आज उमड़ के आ रही है, कार्यकर्ताओं में तो उत्साह है, परंतु जनता में बेहद उत्साह है। पहली बार ऐसा इलेक्शन देखा मैंने अपने जीवन में कि ऐसा लगता है मेरी माताओं बहनों ने, मेरे भाइयों ने ये इलेक्शन को खुद अपने हाथ में ले लिया है। ऐसा लग रहा है कि स्वयं जनता चुनाव लड़ा रही है। इतने उत्साहित हैं मोदी जी के कामों से। जाति, धर्म, वर्ग, क्षेत्र से ऊपर उठ के जो मोदी जी ने देश में काम किए और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देश को एक बहुत बड़ी इज्जत दिलवाई है और बहुत हाइप पर ले गए हैं, उससे जनता में बेहद प्रसन्नता है।
News18 ने एक खास गाड़ी तैयार की है। हम अलग अलग लोकसभा क्षेत्रों में जा रहे हैं, तमाम प्रतिनिधि।
ये भी एक एक्सपीरियंस है हमारे लिए। वैसे तो हम रोड शो में अपने जा ही रहे हैं, हमारी गाड़ियां हैं ही, लेकिन तैयार करी है तो अच्छा ही लग रहा है। इसमें भी खुली जीप है।
सर, सबसे बड़ी बात यह कि भारतीय जनता पार्टी ने एक बार फिर आप पर भरोसा जताया है। इस बार सामने इंडी गठबंधन है और congress पार्टी के प्रत्याशी हैं प्रकाश जोशी। किस तरीके से आप मुकाबला उनके साथ देख रहे हैं?
देखिए, मैं अपने केंद्रीय नेतृत्व का और अपने प्रदेश के नेतृत्व का आभारी हूं कि दोबारा से मुझे सेवा करने का अवसर दिया है। और जहां तक रही कि आ, कैंडिडेट कौन होंगे सामने, तो जब जनता ने अपने हाथों में इलेक्शन ले लिया है, मैं समझता हूं कि आ, कोई चुनौती भी नहीं है। जो कैंडिडेट हैं और वो अपने पार्टी की तरफ से हैं, अपनी बातों को कहेंगे। हम किसी को छोटा बड़ा बुरा भला भी नहीं कहते हैं, लेकिन सामने कोई दिखाई ही नहीं दे रहा है। नाम मात्र के कैंडिडेट जरूर होंगे और अपनी बातें भी कह रहे होंगे, अपने बयान भी दे रहे होंगे, जैसा होता है कहते ही हैं, लेकिन जनता के सामने अगर कहीं नाम है तो सिर्फ और सिर्फ मोदी जी का नाम है। इसलिए कोई दिखाई नहीं देता, मुझे तो दिखा भी नहीं है अभी तक। कुछ लोग कहते थे कि ajay bhatt जी मोदी जी का नाम ज्यादा लेते हैं, और अपना क्या कर रहे हैं अपने नाम का। मैंने कहा हमारे पास तो एक नाम है, दुनिया के पास एक नाम है, पूरे भारत के पास एक नाम है, जिनके नाम को लेकर हम पूरी बेतरणी पार हो जाते हैं। आज तो दुनिया मानने लग गई है। congress वाले बताएं तो सही तुम्हारा कौन है, किसी का नाम लेके तो कहें, हम कोई रोक थोड़ी रहे हैं। इसलिए मुझे तो कोई दिखाई नहीं देता है आज तक, और न कोई चुनौती दिखती है, क्योंकि चुनौती सारे कार्यकर्ता और जनता हाथ में।
यहाँ गाड़ियों को रोक लिया गया है। बहुत सारे आपके तमाम जो कार्यकर्ता हैं वो यहाँ पर नानक मत्ता क्षेत्र में आपसे मिलने के लिए लगातार बेताब हैं। उन्होंने गाड़ी को यहाँ पर रोका भी हुआ है। ये सब चाहते हैं कि ये जानना चाहते हैं कि आखिर अब आपका विजन क्या है क्षेत्र को लेकर के, लोकसभा क्षेत्र में भी ऐसे कौन से काम हैं जो आपको आगे करने हैं।
देखिए, पिछले पांच सालों में मैंने जो काम किए हैं वो काम हमारे जो पूर्ववर्ती माननीय पंडित नारायण दत्त तिवारी जी हैं या अन्य लोग जितने भी आए हैं, जैसे आपका जमरानी बांध, यहाँ का पानी का लेवल कम जा रहा है, तराई भाबर और यहाँ तक कि बरेली के को जो लगभग लगभग समाप्त हो गया था, पहले ही लोकसभा के सत्र में उठाया जमरानी बांध का मामला जीरो आवर में, तो माननीय प्रधानमंत्री जी ने सारे अधिकारियों को बुला के ली। हमारा जमरानी बांध स्वीकृत हो गया है, जिससे पानी भी मिलेगा, बिजली भी मिलेगी और जो जमीन का वाटर लेवल नीचे जा रहा है, कई जगह पंप सूखने लगे हैं, वो रिचार्ज भी होंगे। ये एक ऐतिहासिक सत्य है कि जिसको 50 साल पहले जिसके लिए आंदोलन करा और 75 के दशक में जिसकी स्वीकृति मिली, फिर वह स्वीकृति एक किस्म से निरस्त भी हो गई। लाख जोर लगाने पर भी पैसा नहीं आया, उसका श्रेय मोदी जी के हाथों को मिला और उन्होंने मैंने जो उठाया और मेरे प्रश्न को मिला। आज पानी का जो बांध हम बना रहे थे, जमरानी बांध, उसके लिए करीब करीब 3600 करोड़ रुपए का टेंडर भी हो गया है, जिसमें अन्य प्रकार के रिहायशी मकान और अफसरों के मकान समेत बांध का जो स्ट्रक्चर बनना है उसका टेंडर हो गया है। अगर आचार संहिता लगी नहीं होती तो उसका श्री गणेश हम माननीय प्रधानमंत्री जी से करा रहे थे। अगर आप पूरी uttarakhand की बात पूछें तो चार धाम अब रेल से जाएंगे, जो एक सपना था। आपने देखा है कि हम लोग इस समय केदारनाथ के लिए भी रोपवे बना दिए हैं, माननीय प्रधानमंत्री जी ने उद्घाटन किया है। जो हमारे सिखों का बहुत बड़ा धर्म स्थल है हेमकुंड साहब, वहां भी काम चल रहा है। अब आप आधे घंटे में वहां जा सकते हैं, जहां जाने में आपको दो दिन लगते थे।
ये सारी चीजें विकास की हैं और जाहिर तौर पर इन सारी चीजों की बात है कि लगातार ये काम हो रहे हैं।
अब रही मेरे विपक्षी की बात, बार बार पता नहीं क्यों कहते हैं, एक बार बार कहते हैं कि ये अपनी विधायक निधि, सांसद निधि की धन खर्च नहीं कर पाए।
ये आरोप है अग्निवीर योजना को लेकर के आरोप है।
हाँ, मैं दोनों पर बता रहा हूं। मुझे लगता है मैं अपने छोटे भाई या बड़े भाई जो भी होते होंगे, हम सबका सम्मान करते हैं, तो कम से कम कुछ पढ़ाई लिखाई करके आओ भाई। हमारी जो सांसद निधि है, एक एक पैसा जा चुका है, उसका लिखित मेरे पास आया है और 80 लाख रुपए एडवांस में दे दिए मैंने। आगे सांसद बना रहे हैं, कह रही है जनता, सब लोगों का प्रेम मिल रहा है, तो सबसे पहले 80 लाख तो मुझे वो देना पड़ेगा। और अगर आपको यकीन नहीं है तो मेरे छोटे भाई, मेरे congress के मित्रों बार बार कह रहे हैं, कभी मेरे कोई विधायक महोदय बोल देते हैं, जैसे इनकी पॉलिसी क्या है, हिट एंड रन, मारो और भागो, सही बात सुनने को नहीं आते हैं, जनता में भ्रम फैला जाते हैं और मार के भाग जाते हैं। वही राहुल गांधी ने संसद में किया, जब उत्तर दिया तो भाग गए, और कोई बात कहा तो फिर बाद में घर जाके सुनते हैं, फिर पछतावा करते हैं। भाई आजकल सूचना का अधिकार है। मेरे मित्र जो मेरे साथ चुनाव लड़ रहे हैं, आपसे भी मेरी अर्ज रहेगी और मेरे congress और विपक्ष के मित्रों से भी रहेगी कि आप तो एक कोई बोलता है और उसकी बात को बार बार रिपीट करते हैं, भ्रम फैला रहे हैं। दस रुपए का स्टाम्प ले लो ना। और Nainital के जो सीडीओ हैं, नोडल अधिकारी हैं दो जिलों के, कितना पैसा आया, कितना खर्च हुआ, कितना नहीं हुआ, क्यों नहीं ले रहे हैं? भ्रम फैलाने के बजाय आपके हाथ में तीन दिन में आ जाएगा। आप चुनाव आयोग को लिखे।
वो तो बाकायदा ग्यारह बारह सवालों की लिस्ट लेकर के मीडिया के सामने आ गए थे,
मैं तो इतने ही सवाल उनसे पूछता हूं, वो एक एक सवाल पूछेंगे, मैं उत्तर दूंगा। पर जो जब अब अब जब पूछे, देखो ना, सामना तो उससे होता बराबरी का, मैं बराबरी का नहीं मानता हूं।
आमना सामना करने के लिए तैयार हैं आप।
आप कब आए यहाँ, क्या नॉलेज है आपको? आपने एक गांव का, जंगलिया गांव का उठा डेढ़ करोड़ रुपए के काम दिए हैं और आर्मी से पूरे गांव की फेंसिंग करा रहे हैं, पहला पूरा भी हो गया। पांच लाख पौधे प्याज के, डेढ़ लाख पौधे फूलगोभी के और पचास लाख पौधे मटर के मैंने इस गांव को दिलवाए हैं। पोस्ट खाद कराने के लिए और उसकी खाद की कंपोस्ट की जो पूरी खाद कैसे तैयार होती है उसके लिए बारह लाख रुपए अलग दिए हैं। कंपोस्ट कंपोस्टिंग के लिए सारा क्षेत्र जो चयन किया गया है उसको डेवलप करने के लिए बत्तीस लाख रुपए अलग दिए हैं। अब वो कह रहे थे कुछ दिया नहीं, सुधि नहीं ली। भाई तेरे आप कहीं से सूचना के अधिकार में लो, गांव से पूछो, मेरे पास रखा हुआ है कागज ले जाओ, सारी चीजें ले जाओ, क्योंकि चूंकि हालत खराब है। आज बस्ता लगाने को congress के पास लोग नहीं हैं।
तो इंडी गठबंधन, वो तो इंडी गठबंधन बनाकर बैठे हैं।
मैं आपसे सही कह रहा हूं। तो जो इंडी गठबंधन है वो धीरे धीरे खत्म हो गया है। उनके पास कैंडिडेट नहीं थे, सीनियर कैंडिडेट ने हाथ जोड़ दिया हम इस बार नहीं लड़ते हैं करके। तो जो भाई को लाए हैं अब उनको सिखाया जा रहा है ऐसा बोल दो, ऐसा बोल दो, अब वो बोलते जा रहे हैं तर्कविहीन बात। हम लोग भोग विलास के लिए राजनीति में नहीं हैं, हम लोग तपस्या करने के लिए आए हैं। क्या जरूरत थी नरेंद्र मोदी जी को जमीन पर सोने की? क्या जरूरत थी नारि-, नारियल पानी पीने की? दस दिन पर जमीन पर सोए रहे और भगवान राम को तब अयोध्या में लाए। इतने पवित्र आत्मा तो हैं ही, इतने परिष्कृत होकर आगे बढ़े थे।
सर, पांचों सीटों पर बता रहे हैं congress कह रही है कि हम जीत रहे हैं, भाजपा का सुपड़ा साफ।
कितनी बड़ी बात है, ये तो समय बताएगा। देश से ही congress का सुपड़ा साफ होने जा रहा है। uttarakhand तो देवभूमि है, uttarakhand की जनता ने तो हमेशा न्याय पक्ष का साथ दिया है, मोदी का साथ दिया है। मोदी जी ने uttarakhand को अपना परिवार, अपना घर माना।